तो जैसा कि आप सभी को थंबनेल से पता हुआ होगा कि यहाँ पर इंटर में एडमिशन के लिए यहाँ पर 5328 स्कूल कॉलेज के लिए 21 लाख सीटों की सूची जारी कर दिया गया है। मैं कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाकर लाया था जिसमें आप सभी को बताया था कि उसमें इंटर का एडमिशन कब से होगा और उसमें सीट कितना अवेलेबल है, कौन सी कॉलेज में कितना सीट है, कैसे चेक करेंगे, उसका मैं कंप्लीट जानकारी दिया था। साथ साथ में मैंने ये भी बताया था कि वहाँ पर इंटर का एडमिशन नामांकन यानी कब से होगा, तो मैंने उसमें बताया था कि चौदह तारीख के बाद हो सकता है कि एडमिशन स्टार्ट होगा। आज चौदह तारीख है, चौदह तारीख का आज एक पेपर कटिंग डाउनलोड किया हूँ जो हिंदुस्तान का पेपर कटिंग है, जिसके पेपर कटिंग के माध्यम से मैं आप सभी को जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर नामांकन तिरपन सौ अट्ठाईस स्कूल कॉलेज के लिए इक्कीस लाख सीटों को हो गई ही जारी। यहाँ पर साथ में देखें बिहार ने bihar board ने कॉलेज और स्कूलों को संकाय सीटों पर सूची पर आपत्ति मांगी है और पहली बार उत्क्रमित विद्यालय में इंटर की नामांकन की मौका मिलेगा। साथ में यहाँ पर लिखा कंपार्टमेंटल और विशेष परीक्षा उत्तीर्ण छात्र भी होंगे शामिल सब में। यहाँ पर आप पूरी डिटेल आपको रीड करके दिखाता हूँ, सुनाता हूँ। यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ bihar board ने नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी है और राज्य भर में तिरपन सौ अट्ठाईस इंटर स्कूल और कॉलेज के बारे में लगभग इक्कीस लाख सीटों पर नामांकन कर लिया जाएगा। बिहार ने संकायवार सीटों को सूची जारी कर दी है और वहीं स्कूल कॉलेज के संकाय सीटों को आपत्ति भी मांगी है। इस अगर इस स्कूल या कॉलेज में संकाय सीटों पर किसी तरह की आपत्ति होती है तो स्कूल की कॉलेज के प्रशासन द्वारा चौदह जून तक आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं। इसके लिए न फाइनल सूची जारी कर दिया गया, यानी कि कितने सीट हैं, कितने अवेलेबल हैं अभी सीट किस कॉलेज में, तो आज तक पूरी तरह से जारी कर दिया गया है और कितने कॉलेज में एडमिशन लिया जाएगा। साथ में यहाँ पर लिखा गया कि शिक्षा विभाग द्वारा राज्य भर के 1800 से अधिक स्कूल में उत्क्रमित किया गया है और पहली बार उत्क्रमित विद्यालय में इंटर का नामांकन मौका मिलेगा। इक्कीस से तेईस के आ, की बात करें तो यहाँ पर छत्तीस सौ चौंसठ स्कूल कॉलेज के सत्रह लाख सीटों पर नामांकन लिया गया था, लेकिन इस बार चार लाख लगभग सीटें बढ़ेगी, ऑनलाइन आवेदन से होगा। और नामांकन बोर्ड की माने तो इंटर नामांकन की पूरी प्रक्रिया ofss पोर्टल के माध्यम से होगी। नामांकन प्रक्रिया ऑनलाइन होगी और बोर्ड इसी सप्ताह के ofss नामांकन शुरू कर दिया जाएगा। यानी कि देखिए यहाँ पर पहले तो 27 मई को यहाँ पर स्टार्ट किया गया था, यहाँ पर पहले डेट जारी किया गया था पेपर में कि यहाँ पर 27 मई को स्टार्ट होगा, लेकिन उस किसी कारणवश नहीं हो पाया था, पूरी तरह से मेंटेनेंस नहीं हो पाया था, इसके वजह से यहाँ पर स्टार्ट नहीं हो पाया था इंटर एडमिशन के लिए। तो जैसी डेट हमेशा बढ़ाया गया, अगला सप्ताह अगला सप्ताह स्टार्ट होगा। तो मैं आप सभी को एक वीडियो कंप्लीट लेकर आया था जिसमें बताया था आप सभी को कि यहाँ पर अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है इंटर का नामांकन, उसका जैसी ही डेट आएगा मैं आप सभी को बता दूंगा। तो उसमें आपको केवल बताया था यहाँ पर सीट चेक करने के लिए कौन सी कॉलेज में कितना सीट है और कौन सी कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहेंगे कि आपको जल्दी एडमिशन होगा, और सीट के अनुसार से आप अपने कॉलेज में ले सकते थे एडमिशन। तो आज इस पेपर कटिंग के माध्यम से मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि इस सप्ताह का उम्मीद है कि पोर्टल में इसी सप्ताह में मतलब आपका नामांकन स्टार्ट कर दिया जाएगा। नामांकन जैसे ही स्टार्ट किया जाएगा आप सभी को मैं वीडियो बनाकर एक कंप्लीट लेकर आऊँगा जिसमें आपको बताऊंगा कि आपको नामांकन कैसे करना है और कितनी कॉलेज का नाम चूज़ करना है। एक बात और ध्यान देंगे, यहाँ पर अपने अपने कॉलेज का नाम चूज़ कर लेंगे कौन कौन सी कॉलेज में आप अपना नाम देना चाहते हैं, नाम एडमिशन कराने के लिए कौन कौन सा कॉलेज का नाम चूज करना चाहते हैं। कॉलेज का नाम आपको कम से कम दस जो चूज करना है कि कम से कम आपको दस कॉलेज का नाम चूज करना है, जिसमें आपको किसी भी कॉलेज में नाम आएगा तो आपको एडमिशन कराना होगा। और साथ में आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या रखना, तो डॉक्यूमेंट में आपको सबसे पहले आपको अपना मार्कशीट अगर मिला हुआ तो वो रखना है, नहीं तो आपके मार्क्स मार्कशीट नहीं है तो आपके पास जो पहले के यहाँ पर इंटर का जो मैट्रिक का जो 2022 में मैट्रिक पास किए, जो मैट्रिक का आपके पास मार्कशीट नहीं मिला है अभी तक, तब कॉलेज में उम्मीद है कि मिलना स्टार्ट हो गया, आप जाकर कॉलेज से ले लेंगे, नहीं तो आपके पास एडमिट कार्ड होगा तो एडमिट कार्ड से एडमिशन होगा। एडमिट कार्ड चाहिए, फोटो चाहिए, जाति आय आवासीय आप सभी लोग बनवा लें, और जितने भी एक प्रूफ आप जैसे पैन कार्ड आधार कार्ड होगा उस तरह का एक प्रूफ अपना पास रख लें। आप फोटो एक जल्द का ही होना चाहिए, यानी कि लेटेस्ट फ़ोटो होना चाहिए, एक महीने के अंदर का फ़ोटो अगर रहेगा तो बेटर रहेगा ज़्यादा। और इतने सारे डॉक्यूमेंट का आपको लगेगा। उम्मीद है कि यहाँ पर तीन सौ पचास रुपये पेमेंट करता तो हो सकता है तीन सौ पचास ही पेमेंट कटेगा। कुछ दिन पहले जारी किया गया था कि फ्री में होगा, लेकिन अभी ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो आप सभी को जैसे ही इन्फॉर्मेशन आएगा आप सभी को कंप्लीट जानकारी दे दूंगा। तो आप सभी जितने भी स्टूडेंट हैं, सभी स्टूडेंट अपना अपना जो भी डॉक्यूमेंट है आपके पास कंप्लीट करके रखिए डॉक्यूमेंट। जैसे ही इसका फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएगा मैं आप सभी को वीडियो कंप्लीट लेकर आऊँगा, जिससे आप घर बैठे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके लिए टेंशन बिल्कुल फ्री रहें। और जितने भी फ्रेंड हैं सभी फ्रेंड को शेयर कर दीजिए ताकि सभी को मौका मिल सके कि हाँ मुझे क्या क्या डॉक्यूमेंट पहले से ज़रूरत रखना है और कौन कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए और कितने कॉलेज का नाम रखना चाहिए हमें चूज़ करके। तो इसलिए आप सभी जल्दी से जल्द तैयार हो जाएं और अपना अपना सभी डॉक्यूमेंट को कंप्लीट करके रख लें। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, सभी फ्रेंड को शेयर कीजिएगा ताकि सभी को जानकारी हो पाए कि कौन कौन सी कॉलेज में कितना सीट है और किस तरह से मतलब एडमिशन लेना चाहिए और क्या क्या डॉक्यूमेंट लगना चाहिए। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। एक बात और, अगर आपको ऑनलाइन करने की अगर वीडियो चाहिए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और सभी फ्रेंड को।